आहार निद्रा भयमैथुनं च सामान्यमेतत् पशुभिः नराणां धर्मो हि तेषामधिको विशेषो धर्मेण हीना पशुभिः समाना। Hitopadesh का श्लोक है ये। मनुष्य में और पशुओं में क्या अंतर है, कैसे मनुष्य श्रेष्ठ हैं पशुओं से, ये ये श्लोक समझा रहा है। हम भी खाते हैं, पशु भी खाते हैं, हम भी डरते हैं, पशु भी डरते हैं, हम भी भोग विलास करते हैं, पशु भी भोग विलास करते हैं, हम भी सोते हैं, पशु भी सोते हैं। तो ये चारों चीज़ें समान हैं हमारे में भी और बाकी सारे प्राणियों में। पर हम मनुष्य हैं और हम विशेष हैं। हमारा एक विशेष प्रकार का शरीर है जो सबसे ज़्यादा खूबसूरत है और वैसे ही हमें विशेष प्रकार की सुविधा मिली है। हमारा दिमाग बहुत तेज़ है, सोचने समझने की शक्ति है जिसको विवेक कहते हैं। ये सब क्यों मिला है? क्योंकि हमारे लिए कुछ विशेष कर्तव्य भी निर्धारित किए गए हैं भगवान के द्वारा, जिसे हम धर्म कहते हैं। धर्मो ही तेषाम अधिको और विशेषो, अधिक है हमारा और विशेष भी है हमारा। क्या? धर्म, जो पशुओं के लिए नहीं है। तो यदि हम आहार, निद्रा, भय और मैथुन जो एक जैसा है पशुओं में हमारे में, वही करेंगे तो हम पशु के ही जैसे हो गए। पर यदि हम अपना विशेष प्रकार का धर्म पालन करेंगे जो हमारे लिए बनाया गया है, वर्णाश्रम धर्म, सनातन धर्म, वैदिक धर्म, तो हम मनुष्य कहलाएंगे। धर्मेण हीना पशु भी समाना। यदि धर्म को हटा दिया तो हमारे में और पशुओं में कोई अंतर नहीं रह जाएगा। इसलिए यदि हम मनुष्य बने हैं तो हमें मनुष्य के कर्तव्यों का पालन करना चाहिए। हरि बोल।